नमस्कार, स्वागत है आप सभी का general knowledge study classes के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम परीक्षा वाणी बुक का अध्याय नौ प्रमुख नगर पर्यटन एवं धार्मिक स्थल, तो इस चैप्टर के अंतर्गत दिए गए महत्वपूर्ण एमसीक्यूज का अध्ययन करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो को। तो इस चैप्टर के अंतर्गत प्रश्न एक है, जोशीमठ औली रोपवे शुरू किया गया था, तो यह शुरू किया गया था अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानबे में। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न दो है, कौन नदी केदारनाथ से रुद्रप्रयाग होते हुए बहती है? तो मंदाकिनी नदी बहती है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तीन है, बद्रीनाथ मंदिर स्थित है, तो बद्रीनाथ मंदिर स्थित है चमोली में। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न चार है, पंच केदार वर्ग में निम्न में से कौन एक नहीं है? तो विश्वनाथ नहीं है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न पांच है, उत्तराखंड का सबसे बड़ा हिमनद है, तो उत्तराखंड का सबसे बड़ा हिमनद है गंगोत्री हिमनद। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न छह है, कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर या हिमनद है, तो कुमाऊं का सबसे बड़ा ग्लेशियर या हिमनद है मिलम हिमनद। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न सात है, महात्मा गांधी ने राज्य के किस स्थान को भारत का स्विट्जरलैंड कहा है? तो भारत का स्विट्जरलैंड कहा है गांधी जी ने कौसानी को। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। हेमकुंड झील घिरी हुई है, तो हेमकुंड झील घिरी हुई है सात पर्वतों से। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न नौ है, निम्न में से कौन सा स्थान कैलाश मानसरोवर से सबसे कम दूरी पर है? तो सबसे कम दूरी पर है तवाघाट। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न दस है, अस्कोट वन्य जीव सेंचुरी कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है पिथौरागढ़ जनपद में। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न ग्यारह है, पिथौरागढ़ से एक सौ पैंसठ किलोमीटर दूर स्थित वह स्थान जहां ऊनी वस्तुएं, शाल, पंखी, पश्मीना, दुसाले, कालीन व जड़ी बूटियां मिलती है, तो मुनस्यारी में मिलती है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बारह है, गांधी जी ने श्रीमद् भगवद गीता पर अपनी प्रसिद्ध भूमिका अनासक्ति योग कहाँ लिखी थी? तो यह लिखी थी कौसानी में। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तेरह है, भगवान शिव के बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक स्थापित है, तो यह स्थापित है केदारनाथ में। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौदह है, उत्तराखंड के किस हिल स्टेशन को पहाड़ों की रानी कहा जाता है? तो पहाड़ों की रानी कहा जाता है मसूरी को। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न पंद्रह है, निम्न में से कौन पंचप्रयागों में सम्मिलित नहीं है? तो पंचप्रयागों में सम्मिलित नहीं है केशव प्रयाग। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न सोलह है, कौन मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में सम्मिलित है? तो केदारनाथ है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न सत्रह है, पंचप्रयाग किन जिला समूहों में स्थित है? तो यह है चमोली, रुद्रप्रयाग और टिहरी में। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न अठारह है, उत्तराखंड के चारों धाम जिनमें है गंगोत्री, यमुनोत्री, बद्री व केदार, तो उत्तराखंड के चारों धाम किन जिला समूहों में स्थित है? तो यह स्थित है उत्तरकाशी, रुद्रप्रयाग और चमोली में। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न उन्नीस है, उत्तराखंड के किस जनपद में केदारनाथ मंदिर स्थित है? तो केदारनाथ मंदिर स्थित है रुद्रप्रयाग में। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बीस है, निम्न पंच केदारों में कौन रुद्रप्रयाग में है? तो रुद्रप्रयाग में ये सभी हैं, केदारनाथ, तुंगनाथ और मदमहेश्वरनाथ। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इक्कीस है, राज्य के चारों धामों में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित धाम है, तो केदारनाथ है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। और केदारनाथ तीन हजार पाँच सौ चौरासी ऊंचाई पर है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है यहाँ पर। प्रश्न बाईस है, राज्य के सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित मंदिर है, तो तुंगनाथ मंदिर है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तेईस है, विद्वानों के अनुसार खांडव वन था वर्तमान में, तो यह हरिद्वार में था। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है।
प्रश्न चौबीस है, निम्न में से कौन सा मंदिर रानीखेत के पास है? तो रानीखेत के पास है कोटमाई का मंदिर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न पच्चीस है, बद्रीनाथ या विशाल बद्री मंदिर के आसपास निम्न में से क्या नहीं है? तो पंच गुफाएं नहीं है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न छब्बीस है, ओम पर्वत स्थित है, तो यह पिथौरागढ़ में है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न सत्ताईस है, निम्न में से किस पर्वतीय स्थल को पहाड़ों की रानी कहा गया है? तो दिए गए ऑप्शन में चक्राता को पहाड़ों की रानी कहा गया है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न अट्ठाईस है, ढिकाला किस राष्ट्रीय उद्यान का प्रवेश द्वार है? तो कॉर्बेट का प्रवेश द्वार है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न अट्ठाईस है, कुब्जा मृग किसका प्राचीन नाम है? तो यह ऋषिकेश का प्राचीन नाम है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तीस है, उत्तरकाशी का प्राचीन नाम क्या है? तो उत्तरकाशी का प्राचीन नाम है बाड़ाहाट, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इकतीस है, प्रसिद्ध सूर्य मंदिर कहाँ है? तो सूर्य मंदिर कटारमल अल्मोड़ा में है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न बत्तीस है, वशिष्ठ गुफा कहाँ स्थित है? तो वशिष्ठ गुफा टिहरी में है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तैंतीस है, बद्रीनाथ धाम राज्य के किस जिले में है? तो बद्रीनाथ चमोली में है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौंतीस है, शंकराचार्य का ज्योतिर्पीठ कहाँ स्थित है? तो यह जोशीमठ में है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न पैंतीस है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में सुमेलित नहीं है बाल मिठाई घर नैनीताल, तो बाल मिठाई घर नैनीताल नहीं है, यह अल्मोड़ा में है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर है। प्रश्न छत्तीस है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में सुमेलित नहीं है पर्यटकों की नगरी मसूरी, मसूरी यहाँ पर सुमेलित नहीं है क्योंकि पर्यटकों की नगरी रानीखेत है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न सैंतीस है, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में सुमेलित नहीं है ऑप्शन ए, भारत का एडिनबरा यहाँ पर रानीखेत दिया गया है लेकिन यह नहीं है, भारत का एडिनबरा जो है मसूरी को कहा जाता है, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न अड़तीस है, राज्य में स्थित चारों धामों का हरिद्वार से दूरी के बढ़ते क्रम में निम्न में से कौन सही है? तो यहाँ पर सही है ऑप्शन डी यमुनोत्री, केदारनाथ, गंगोत्री और बद्रीनाथ, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न उनचालीस है, राज्य में स्थित चारों धामों का समुद्र तल से ऊंचाई के बढ़ते क्रम में निम्न में से कौन सही है? तो यहाँ पर सही क्रम है, सबसे पहले है गंगोत्री, उसके बाद बद्रीनाथ, फिर यमुनोत्री और केदारनाथ, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न चालीस है, निम्न कुंडों में कौन बद्रीनाथ के पास नहीं है? तो बद्रीनाथ के पास नहीं है ब्यास कुंड, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इकचालीस है, निम्न मठों में कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर सुमेलित नहीं है केशोराय मठ टिहरी, तो यह सुमेलित नहीं है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बयालीस है, बद्रिकाश्रम के पास स्थित नर नारायण पर्वत प्रतीक है, तो यह प्रतीक है अर्जुन व विष्णु के, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तैंतालीस है, निम्न गुफाओं व जिलों में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर सुमेलित नहीं है शंकर गुफा रुद्रप्रयाग, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। शंकर गुफा रुद्रप्रयाग में नहीं है, यह देवप्रयाग में है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौवालीस है, हरिद्वार में मनसा देवी मंदिर किस पर्वत पर है? तो मनसा देवी मंदिर है बिल्व पर्वत पर। प्रश्न पैंतालीस है, हरिद्वार की अधिष्ठाती देवी है, तो हरिद्वार की अधिष्ठाती देवी है माया देवी, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न छियालीस है, निम्न में से द्रोण घाटी कहाँ स्थित है? तो द्रोण घाटी स्थित है देहरादून में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न सैंतालीस है, निम्न में से कौन स्थल देहरादून में नहीं है? तो हरकादून उत्तरकाशी में है, देहरादून में नहीं है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न अड़तालीस है, प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खिरसू स्थित है, तो खिरसू स्थित है पौड़ी जनपद में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न उनपचास है, कटारमल सूर्य मंदिर की वास्तुशैली है, तो कटारमल सूर्य मंदिर की वास्तुशैली है उत्तराखंड शैली, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है।
प्रश्न पचास है, निम्न में से किसे गंगोत्री व यमुनोत्री का प्रवेश द्वार कहा जाता है? तो मसूरी को कहा जाता है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इक्यावन है, कालिदास के मेघदूतम काव्य में निम्न में से किसका वर्णन है? तो इसमें वर्णन है कनखल का, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बावन है, निम्न में से किस स्थान पर लक्ष्मण जी का एक मंदिर है? तो हेमकुंड के पास है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तिरपन है, चितई मंदिर कहाँ स्थित है? तो चितई मंदिर अल्मोड़ा में स्थित है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौवन है, गोविंद बल्लभ पंत की जन्मभूमि निम्न में से किसके पास है? तो शीतला खेत के पास है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न पचपन है, पताल भुवनेश्वर मंदिर निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो पताल भुवनेश्वर मंदिर है पिथौरागढ़ जनपद में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न छप्पन है, निम्न में से कौन राष्ट्रीय उद्यान तीन जिलों में विस्तृत है? तो राजाजी राष्ट्रीय उद्यान है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न सत्तावन है, सर्वाधिक पर्यटकों को आकर्षित करने वाला राष्ट्रीय उद्यान कार्बेट है, इस दृष्टि से दूसरे स्थान पर है, तो दूसरे स्थान पर है राजाजी राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न अट्ठावन है, निम्न में से किस राष्ट्रीय उद्यान के मध्य पाटली दून स्थित है? तो पाटली दून स्थित है कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के मध्य, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न उनसठ है, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान निम्न में से कौन सा है? तो राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान है गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न साठ है, राज्य का सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्य जीव विहार है, तो केदारनाथ वन्य जीव विहार है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इकसठ है, आदिगुरु शंकराचार्य ने बद्रिकाश्रम में स्थापित मूर्ति को निकाला था, तो यह निकाला था नारद कुंड से, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न बासठ है, रघुनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? तो यह टिहरी जिले में स्थित है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तिरसठ है, महाकाली शक्तिपीठ किस जिले में स्थित है? तो महाकाली शक्तिपीठ स्थित है पिथौरागढ़ जिले में, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौसठ है, प्राचीन नागनाथ मंदिर किस जिले में स्थित है? तो चंपावत जिले में स्थित है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न पैंसठ है, गोलू देवता का मंदिर निम्न में से किस जिले में है? तो गोलू देवता का मंदिर है अल्मोड़ा जिले में, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न छियासठ है, ऋषिकेश में स्थित मुनि की रेती किस जिले के अंतर्गत है? तो यह टिहरी जिले के अंतर्गत है। प्रश्न सड़सठ है, ऋषिकेश से पंद्रह किलोमीटर दूरी पर स्थित मणिकूट पर्वत पर निम्न में से कौन सा प्रसिद्ध मंदिर है? तो मणिकूट पर्वत पर स्थित मंदिर है नीलकंठ मंदिर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न अड़सठ है, उत्तरकाशी का पुराना नाम है, तो उत्तरकाशी का पुराना नाम है बाड़ाहाट, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न उनहत्तर है, निम्न में से कौन सुमेलित नहीं है? तो दिए गए ऑप्शन में सुमेलित नहीं है गंगा का द्वार गंगोत्री, गंगा का द्वार गंगोत्री में नहीं है, गंगा का द्वार है हरिद्वार में, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न सत्तर है, छिपला केदार मंदिर निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो छिपला केदार मंदिर है पिथौरागढ़ जिले में, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इकहत्तर है, किस धार्मिक यात्रा की शुरुआत गौरीकुंड से पैदल प्रारंभ होती है? तो केदारनाथ की होती है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बहत्तर है, निम्न में से बागनाथ मंदिर स्थित है? तो बागनाथ मंदिर स्थित है बागेश्वर में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तिहत्तर है, कण्व आश्रम किस नदी के तट पर स्थित है? तो कण्व आश्रम स्थित है मालिनी नदी तट पर, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौहत्तर है, सही युग्म का चयन कीजिए। तो यहाँ पर सभी युग्म सही हैं। गंगोत्री और यमुनोत्री मंदिर उत्तरकाशी में है, नानक माता उधम सिंह नगर में है, झंडा मेला देहरादून में लगता है, तो उपरोक्त सभी युग्म सही है, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है।
प्रश्न पिछहत्तर है, पर्यटन क्षेत्र खिरसू निम्न में से किस जिले में स्थित है? तो खिरसू पौड़ी में है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न छिहत्तर है, प्रसिद्ध टपकेश्वर महादेव मंदिर कहाँ स्थित है? तो टपकेश्वर महादेव मंदिर स्थित है देहरादून जिले में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न सतहत्तर है, नाग देवता निम्न में से कहाँ स्थित है? तो यह रानीखेत अल्मोड़ा में स्थित है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। अभी हमने पीछे क्वेश्चन में देखा था कि नागनाथ मंदिर कहाँ है, तो मंदिर जो है चंपावत जनपद में है और नाग देवताल जो है रानीखेत अल्मोड़ा में है। तो दो अलग अलग क्वेश्चन है, आपको याद रखने हैं इनको। प्रश्न अठहत्तर है, पिरान कलियर कहाँ स्थित है? तो पिरान कलियर हरिद्वार में स्थित है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न उनासी है, नैनीताल की खोज किस ब्रिटिश यात्री ने की थी? तो नैनीताल की खोज की थी पी बैरन ने, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न अस्सी है, कटारमल का प्रसिद्ध मंदिर निम्न में से किस देवता का है? तो कटारमल का मंदिर है सूर्य देवता का, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इक्यासी है, निम्न में से पताल भुवनेश्वर क्या है? तो पताल भुवनेश्वर एक गुफा है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न बयासी है, निम्न में से सही युग्म का चयन कीजिए। तो यहाँ पर सही युग्म ए और बी सत्य है, ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। ऑप्शन ए है हर्षिल उत्तरकाशी में, तो यह सही है। बी है उखीमठ रुद्रप्रयाग में, यह सही है। कालीमठ नैनीताल में नहीं है, तो ऑप्शन सी गलत है। ए और बी दोनों सही है, तो डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न तिरासी है, निम्न में से कौन सा या कौन से युग्म सही है? तो सही युग्म यहाँ पर सभी सही है। टपकेश्वर मंदिर देहरादून में है, केदारनाथ मंदिर रुद्रप्रयाग में है और जागेश्वर मंदिर समूह अल्मोड़ा में है, तो ये सभी सत्य है। ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न चौरासी है, गलत युग्म का चयन कीजिए। तो गलत युग्म है यहाँ पर कैंची धाम अल्मोड़ा, तो कैंची धाम अल्मोड़ा में नहीं है, नैनीताल में है, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न पिचासी है, प्राचीन समय में निम्न में से किसे कुब्जा मृग के रूप में जाना जाता है? तो ऋषिकेश को जाना जाता है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न छियासी है, निम्न में से कौन सा या कौन से पर्वत पदीय नगर हैं? तो ये सभी है, इनमें है काठगोदाम, ऋषिकेश और कोटद्वार, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही उत्तर है। प्रश्न सतासी है, कमलेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? तो कमलेश्वर मंदिर स्थित है श्रीनगर में, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न अठासी है, निम्न में से हरिद्वार का प्राचीन नाम है? तो हरिद्वार का प्राचीन नाम है मायावती या गंगाद्वार, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न नवासी है, उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम है? तो उत्तरकाशी का ऐतिहासिक नाम है बाड़ाहाट, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न नब्बे है, निम्नलिखित में कौन सा पर्वत पदीय नगर नहीं है? तो रुद्रपुर नहीं है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न इक्यानवे है, श्री पूर्णागिरी मंदिर उत्तराखंड के किस जिले में स्थित है? तो यह चंपावत जिले में स्थित है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बयानबे है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से स्थान देहरादून जनपद में स्थित है? तो देहरादून जनपद में यह सभी है, उपरोक्त डी इसका सही उत्तर है। तो इनमें है Malsi deer park, tiger fall और लच्छीवाला, तो ऑप्शन डी उपरोक्त सभी इसका सही उत्तर है। प्रश्न बयानबे है, व्यास गुफा कहाँ स्थित है? तो व्यास गुफा बद्रीनाथ में है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न चौरानबे है, लाल टिब्बा नामक पर्यटन स्थल कहाँ स्थित है? तो यह मसूरी में स्थित है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न पिचानबे है, टिफन टॉप कहाँ स्थित है? यह नैनीताल में है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न छियानबे है, महासु देवता की पूजा होती है? तो महासु देवता की पूजा होती है देहरादून में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है।
प्रश्न सतानबे है, निम्नलिखित में से किस एक पर्वतीय स्थान को महात्मा गांधी जी ने भारत का स्विट्जरलैंड कहा है? तो यह कहा है कौसानी को, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न अठानबे है, उत्तरकाशी का पौराणिक नाम क्या है? तो उत्तरकाशी का पौराणिक नाम है सौम्यकाशी, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। निन्यानबे है, उत्तर दिशा में भारत का अंतिम गांव माणा किस जिले में स्थित है? तो उत्तर दिशा में भारत का अंतिम गांव माणा है चमोली जिले में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न सौ है, फ्रैंक स्मिथ ने किसकी खोज की थी? तो फ्रैंक स्मिथ ने खोज की थी फूलों की घाटी की, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न एक सौ एक है, उत्तराखंड में श्रीयंत्र टापू स्थित है, तो यह श्रीनगर में स्थित है, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 102 है, देहरादून जनपद में स्थित प्राचीन चार सिद्धपीठों में सम्मिलित नहीं है, तो भैरव सिद्ध नहीं है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न 103 है, बाराही देवी मंदिर उत्तराखंड में कहाँ स्थित है? तो बाराही देवी का मंदिर उत्तराखंड में है देवीधुरा में, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 104 है, जागेश्वर धाम किस नदी के किनारे स्थित है? तो जागेश्वर धाम जटागंगा नदी के किनारे स्थित है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 105 है, प्रसिद्ध मंदिर हाट कालिका कहाँ स्थित है? तो यह गंगोली हाट में स्थित है, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 106 है, प्रसिद्ध गर्जिया देवी मंदिर किस नदी के किनारे अवस्थित है? तो गर्जिया देवी का मंदिर है कोसी नदी के किनारे, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 107 है, मुचकुंद गुफा कहाँ स्थित है? तो यह बद्रीनाथ के पास है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न 108 है, शंकर गुफा कहाँ स्थित है? तो शंकर गुफा है देवप्रयाग में, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 109 है, निम्न में से कौन सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है? सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित है विष्णुप्रयाग, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 110 है, निम्न में से कौन सा जोड़ा विश्व धरोहर स्थल है? तो यह है नंदा देवी पार्क और फूलों की घाटी, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 111 है, रमाण को किस वर्ष विश्व विरासत स्थल घोषित किया गया है? तो इसे 2009 में किया गया है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न 112 है, राज्य में किस वर्ष को पर्यटन वर्ष घोषित किया गया था? तो सन 2015 को राज्य में पर्यटन वर्ष घोषित किया गया था, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 113 है, जागेश्वर धाम के मुख्य देवता कौन है? तो भगवान शिव है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है। प्रश्न 114 है, कैंची धाम की स्थापना की थी? तो कैंची धाम की स्थापना की थी महाराज नीम करौली ने, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। प्रश्न 115 है, काठगोदाम किस नदी के तट पर बसा है? तो काठगोदाम बसा है गौला नदी के तट पर, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो ये थी आज की वीडियो जिसके अंतर्गत आज की वीडियो में हमने परीक्षा वाणी बुक का अध्याय नौ जो कि है उत्तराखंड नगर पर्यटन एवं धार्मिक स्थल, तो इस चैप्टर के अंतर्गत दिए गए एक सौ पंद्रह एमसीक्यूज का अध्ययन किया। नेक्स्ट वीडियो में हम इसी क्रम में परीक्षा वाणी का अध्याय दस जो कि है उत्तराखंड सांस्कृतिक तत्व, तो इस चैप्टर के अंतर्गत दिए गए महत्वपूर्ण एमसीक्यूज का अध्ययन करेंगे। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपना अमूल्य कमेंट भी जरूर कीजिएगा। इसी के साथ आज की क्लास ओवर होती है। Thanks for watching.